शेहर की ताजा खबरे देखने के लिए इनवी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकान दबाना ना भुलें कोरोना संक्रमन के बढ़ते मामलों के मद्दे नजर दिग्रश शेहर में 22 से अठाई जुलाई तक संचारवंदी की घोशना हो चुकी है इस संदर में जिलादिकारी द्वारा जारी सुचना के बाद शेहर के मार्केट में बेताहाशा फीड उमर बड़ी थी ऐसे में प्रशासंद वारा जिवनावशक सामगरी खरेदी के लिए दिया गया समय ना काफी साबित हुआ जिस वज़े से अचानक दी गई उपरोगत सुचना पर ग्रह को और नागरी को ने रोश व्यक्त किया है दिगरश शहर में पढ़ते कोरोनास संक्रमन के मामलों ने न सिर्फ स्तानिया बलकि जिलापरशासन भी सकते में है ऐसे में जिलादिकारी M.D.C. हज़वारा दिगरश तता पुसत तहसिल में 22-28 जुलाई तक संचारबंदी की घोशना की मालुम हो कि इस संधव में सोमवार की देर रात सोशल मीडिया पर इसकी सुचना प्रसारित हुई थी जिसके बाद मंगलवार को बाजार में सुबह से ही लोगों की भीड जुट्टी गए हर कोई जलबाजी में जिवनावशक सामानों की खरेदी में व्यस्प नजरा रहा था कची चोक में लाइन सबजी मंडी किराना लाइन आदी सहित शहर बाजार का चपा चपा लोगों की भीड से सराबोर हो चुका था इसके परिनाम स्वरुप जगा जगा पर ट्राफिक जायम का मज़र बना रहा दुकालों के सामने ग्राहकों की भारी भीड रेहिडी पट्रिवाले माल धोकर ले जाने वालों सहित एपे रिक्षा रहागेर हर कोई अपना काम निप्टाने की जुगत में लगा था स्तानी या नागरी को और ग्राहकों की मानों तो प्रशासन अगर दो से चार दिन पहले इस मामले में जानकारी साजा करती तो आज बाजारों वे ना ही इतनी भीड होती ना ही लोगों में हडबडी मचती और ना ही सोशल डिस्टनसिंग की इसकदर धज्या उड़ती तुम्चा जी परश्चन अगर्दी के लिए वही गंबिर बाब है कदाचीत शाष्चन वो प्रशाष्चन ये चा मदे ताल में नसले मुले वह अपने सन्मानी ये मुख्य मंतरी जनते मदू नहीं आले त्या मुले तन्ना कदाचीत जनते जा प्रठ्णाई समझ कमी हसे त तुम्चा जी परश्चन अगर्दी वाड़ने चे कारण है कि लोकां चा मनात नी भीती ची भावना निर्मान जाली लिए आगोदर ता दिग्रस्मते दहाते दोन हीच वेड भेटली होती चार ता साथ नी काई खरीदी करनार काई नाई खरीदी करनार वेड पूरे सानो ता आणि आनकी तेजातनी हेच शाताट दिवच्चे बन बोलो लेले प्रशासना नी त्या मुड़े लोकां ना असे वाटता ताए कई कस्ता कार रहे काई रोज मजू रहे सगड़ानना ला पन नहीं है त्या मुड़े नाई का घी गर्दी वाड लेलिया है विच्चरे का अनना लेका घी साथ तर्व मना वठते है जरा अधे सर्कारनी जरा दो चरा आदियों सपासादियों साहोदर जरा संगी तर्व भरत फरक पर लास था तो आज जन्ता को जिवनावशक सामान जूटाने के लिए इतनी मशकत न करने पड़ती। और ना ही बाजारों में उम्री भीड से कोई परिशान होता। इन बीसेन नियूस के लिए जबिर खान की रिपोर्ट।